आज दादी जी से सुनते हैं एक कहानी नाम है जिसका गुरु जी और दादी जी ये कहानी तब भी सुनती थी जब दादी जी भी छोटी सी थी तो चलिए सुनते हैं कहानी गुरु जी और उसके पहले जान लेते हैं कि इस कहानी के पात्र कौन-कौन है कहानी में है छोटा लालू, लालू की ममी और लालू के गुरू जी, तो कहानी बहुत दिन पहले की बात है, लालू और मैं छोटे छोटे थे, हमारी उम्र होगी करीब 10-11 साल, हम अपने गाउं के पाथशाला में साथ साथ परते थे, लालू बहुत शरार्ती था, उसे दूसरों को परिशान करने और डराने में मज़ा आता था, एक बार तो उसने अपनी मा को भी डरा दिया था, उसने यह किया कि रबर का एक साप ले आया, वह साप उसने मा को दिखाया, साप देखकर मा बहुत डर गई, वे घवरा कर दौड़ी, दौड़ने में बेचारी मा के पाउं में मोच आ गई, मोच की वज़र से उन्हें साथ दिनों तक लंगणा कर चलना पड़ा, वे लालू की शैतानियों से बहुत तंग आ गई थी, उन्होंने एक दिन लालू के पिताजी से कहा, इसके लिए मास्टर रख दें, जब रोजाना शाम तक पढ़ने बैठेगा, तब इसे पता चलेगा, सारी शैतानी भूल जाएगा, पिताजी बोले, नहीं, जब मैं छोटा था, तब मेरे लिए मास्टर नहीं रखा गया था, मैं तो अपने आप पढ़ा, खूब मेहनत की, पढ़ लिखकर आज वकील हूँ, मेरी इच्छा है कि लालू भी अपने आप खूब पढ़े लिखे, अच्छा आदमी बने, हाँ, इतना कर सकता हूँ, कि जिस साल वो अपनी कक्षा में प्रथम नहीं आएगा, उस साल हम उसके लिए घर पर पढ़ाने वाला मास्टर रख देंगे, सुनकर लालू ने चैन की सांस ली, लेकिन उसे माँ पर बहुत गुसा आया, लालू मास्टर को पुलिस जैसा मानता था, वो बात-बात पर पिटाई करता है, जो मनमर्जी नहीं करने देता, लालू के पिता अमीर थे, कुछ साल पहले उन्होंने अपना नया मकान बनवाया था, मकान सुन्दर था, तीन मन्जिलों का था, लालू की माँ चाहती थी, कि इस नय मकान में गुरुजी भोजन करें, जूठन गिराकर उन्हें आशीश दें, लेकिन वे बुढ़े थे, वे फरीदपुर में रहते थे, फरीदपुर काफी दूर था, इसलिए वे आने के लिए तयार नहीं होते थे, आखिर बहुत दिनों के बाद ऐसा अवसर आ ही गया, गुरुदेव सूर ग्रहन के पर्व पर काशी आये थे, उन्होंने लालू की माँ नंदरानी को लिखा, कि वे जब काशी से लौटेंगे, तब उनके घर जरूर आएंगे, नंदरानी बहुत खुश हुई, वे गुरुजी के स्वागत की तयारी जोर शोर से करने लगी, उनकी मनोकामना जो पूरी होने जा रही थी, वे सोच रही थी इस नए मकान में गुरुजी पधारेंगे, तो घर पवित्र हो जाएगा, नंदरानी ने तयारी शुरू कर दी, नीचे के बड़े कमरे का सारा समान हटाया गया, गुरुजी के लिए निवाड का पलंग लगबाया गया, गुरुजी को तिमंजले पर बने, पूजा घर तक आने जाने में परिशानी होती, इसलिए पूजा की जगे भी नीचे के कमरे में बना दी गई, कुछ दिनों बाद गुरुदेव आ गय, उनके आने का समय ठीक नहीं था, क्यों? क्योंकि मौसम खराब था, आस्मान में घने बादल चाय हुए थे, बाहर मूसलाधार बारिश होने लगी थी, तेज हवा बह रही थी, इधर लालू की मा काम में जुटी हुई थी, वे तरह-तरह के पकवान बना रही थी, फल-फूल सजा रही थी, उन्हें अपने काम से फुर्सत नहीं मिल रही थी, बहुत काम थे, गुरुदेव के लिए पलंग पर बिस्तर बिचा दिया गया, मसहरी लगा दी गई, खाना खाने के बाद गुरुदेव बिस्तर पर जाकर लेट गया, बिस्तर मुलायम और आराम दायक था, उन्हें आनंद आ गया, उन्होंने मन ही मन नंद रानी को आशीश दिया, वे ठके हुए थे, इसलिए जल्दी सो गया, नौकर चाकर भी काम निप्टा कर चले गया, आधी रात को अचानक गुरुजी की नीद खुल गई, उन्हें लगा, छट से पानी टपक रहा है, और पानी उनकी तोंद पर गिर रहा था, अरे बापरे, कितना ठंडा पानी है, वे चौक कर उट बैठे, उन्होंने तोंद पर गिरे पानी को पोच डाला, मन ही मन बोल उठे, नंदरानी ने मकान तो नया बनवाया है, लेकिन लगता है कड़ी धूप की वज़े से छट फट गई है, पलंग निवार का था, इसलिए भारी नहीं था, गुरुदेव उसे मसहरी समेत खीच कर दूसरी ओर ले गए, और फिर सो गए, अभी कुछ ही पल बीते थे कि पानी की बूंदे फिर आगिरी, वे पलंग को फिर दूसरी ओर ले गए, लेकिन फिर वही पहले की तरब पानी गिरा, अब तक तो बिस्तर भी काफी भीग चुका था, वो इतना भीग गया था कि सोने लायक ही नहीं था, गुरु देव सोचने लगे, अब क्या किया जाए, बुढ़े आदमी थे, अंजान जगे थी, इसलिए दर्वाजा खोल कर बाहर आने में डर था, भीतर रहना भी खत्रे से खाली नहीं था, पतानी छट कब सिर पर आगिरे, डर्ते डर्ते उन्होंने दर्वाजा खोला और बाहर निकल आए, बाहर बरामदे में रोशनी कम थी, एक लाल्टेन जल रही थी, दूर तक अंधेरा था, और पानी जोर से बरस रहा था, तेज हवा थी, इसलिए वहाँ खड़े रहना कठिन था, आसपास कोई दिखाई भी नहीं दे रहा था, घर के नौकर चाकर पता नहीं किस कमरे में सोते हैं, गुरुजी को इस बात का पता नहीं था, उन्होंने दो-तीन बार आवाज भी दी, लेकिन कहीं से कोई जवाब नहीं आया, एक और एक बेंच पड़ी थी, इस बेंच पर लालू के पिता के मुवक्किल बैठते थे, अब मरता क्या न करता, लाचारी थी, गुरुदेव उसी बेंच पर बैठ गए, उन्हें मन ही मन लगा कि इस पर बैठने से उनका अपमान होगा, लेकिन कोई और उपाए नहीं था, सर्दी भी लग रही थी, गुरुदेव ने धोती का एक हिस्सा खोला, और सिर पर डाल लिया, दोनों पैर सटा लिये और उकुरू बैठ गए, इस तरह बैठ कर आराम पाने की कोशिश करने लगे, मन बहुत दुखी हो गया, इधर नीच से आखे बंद हुई जा रही थी, उन्होंने जो भोजन किया था, बड़ा स्वादिष्ट था, इसलिए कई बार खट्टी डगारे भी आई, उन्हें कई तरह की चिंताएं सताने लगी, ठीक उसी समय एक नई परिशानी शुरू हो गई, बड़े बड़े मच्छर कानों के आसपास गुन-गुनाने लगे, वे परिशान हो गए, बाप रे, इतने सारे मच्छर, वो भी बड़े बड़े, इनके काटने से तो बड़ी तीखी जलन होती है, इस मच्छर सेना से कोई बहादूर नहीं लड़ सकता, गुरुदेव ने उस थान को तुरंट छोड़ देने में ही भलाई समझी, वे वहाँ से कुछ दूर हट गये, लेकिन मच्छर कहां मानने वाले थे, उन्होंने वहाँ भी गुरुदेव का पीछा नहीं छोड़ा, जैसे कमरे में पानी तंग कर रहा था, वैसे ही बाहर मच्छर परिशान कर रहे थे, आगे कुवा, पीछे खाई जैसी बात थी, वे मच्छरों को भगाने के लिए अंगोचा फटकारते रहे, लेकिन उनके हमले को रोक नहीं पाए, परिशान होकर वे इधर उधर दोड़ने लगे, सर्दी थी फिर भी वो पसीने से नहा गए, एक बार तो उनके मन में आया कि जोर से चीख उठें, लेकिन ये सोच कर चुप हो गए कि ऐसा करना बच्पना होगा, वे सोचने लगे, नदरानी मुलायम बिस्तर पर मसहरी लगाकर आराम से सो रही है, घर के सारे लोग भी सोई हुए हैं, लेकिन मेरी जान आफ़त में हैं, तभी घड़ी ने चार बजने की सूचना दी, टन, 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 परिशान होकर वे बोल उठे, काटो शैतानो, खूब काटो, अब मैं तुम्हें नहीं भगाऊंगा, इतना कहने के बाद भी में चुप नहीं बैठे, मच्छरों के हमले से बचने के लिए अपनी पीठ दिवार से सटा कर बैठ गये, फिर बोले, सवेरे तक जान बच गई, तो इस अभागी जगे में कभी नहीं रहूंगा, पहली गाड़ी से घर चल दूंगा, अब समझ गया, यहां आने का मन क्यों नहीं करता था, यही सब सोचते सोचते उन्हें नीद आ गई, रात भर की ठकान तो थी ही, इसलिए बेखबर होकर सो गई, इधर नंदरानी सुभह जल्दी उठ देई, उन्हें गुरुदेव की सेवा के बहुत सारे काम करने थे, रात में गुरुदेव ने केवल जल्पान किया था, हालांकि जल्पान काफी तगड़ा था, फिर नंदरानी कोई कमी नहीं चोना चाती थी, आज उनका मन उस घाटे को पूरा करने का था, नीचे उतरने पे उन्होंने देखा, गुरुदेव के कमरे का दर्वाजा खुला हुआ है, वे लज्जित हुई कि गुरुदेव मुझसे पहले जाग गये हैं, उन्होंने कमरे के भीतर जांका, गुरुदेव वहाँ नहीं थे, यह क्या हुआ, पलंग तो उथर था, इधर कैसे आ गया, उनका जोला भी बाहर खिड़की के पास पहुँच गया था, पूजा का सामान और आसन दूर बिखरे पड़े थे, उनकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था, बाहर आकर वे नौकरों को पुकारने लगी, तब तक कोई नौकर नहीं जागा था, वे चिंता में पढ़ गई, आखिर गुरुजी कहां गए? अचानक नंद नानी की नजर एक और पड़ी, अरे यह क्या है, इस अंधेरे कोने में आदमी की तरह कौन बैठा है? हिम्मत करके वे उसी तरफ बढ़ गई, देखा, अरे यह तो गुरुजी है, इसी डर से चिला उठी, गुरुजी! आवाद सुनकर गुरुजी की नीट तूट गई, धीरे धीरे आखे खोली, वे सीधे बैठ गए, नंदरानी चिंता में थी, उनका गला भर आया था, पूछा, गुरुजी, आप यहां क्यों बैठे हैं? गुरुजी उठ खड़े हुए और बोले, बेटी, रात भर मेरे दुखों की सीमा नहीं रही, क्यों गुरुदेव, क्या हुआ? चट चटक गई है, रात भर पानी की बूंदे टप टप मेरे उपर गिरती रहीं, कहीं चट ना गिर जाए, इस डर से बाहर भागाया, लेकिन यहां भी बच नहीं सका, यहां बहुत सारे मच्छर थे, वे भी बड़े-बड़े, मच्छरों ने मेरा आधा खून पी लिया, गुरुजी की यह दशा देखकर, नंदरानी की आखें गेली हो गई, बेचारे गुरुजी, बहुत दिनों तक मनाने और निवेदन करने पर तो यहां आये थे, और यहां उनकी यह दशा? बोली, मगर गुरुदेव, यह मकान तो तीन मन्जिल का है, बरसात का पानी तीन तीन छटों को पार करके कैसे गिर सकता है? वे कहते कहते अचानक रुक गई, तुरंत समझ गई कि कहीं इस कांड के पीछे लालू का हाथ न हो, वे गुरुजी वाले कमडे की तरफ गई, देखा, बिस्तर काफी भीगा हुआ था, मसहरी के उपर बर्फ का एक टुकड़ा कपड़े में बंधा था, अभी वे पूरी तरफ गल नहीं पाया था, वे पांगलों की तरफ दोड कर बाहर आई, जो नौकर मिला उससे चिलना कर पूछने लगी, पाजी ललुआ कहां गया, कामकाज भार में जाए, वो शैतान जहां मिले उसे पीटते पीटते पकड़ लाओ, लालू के पिता उस समय नीचे उतर रहे थे, लालू की मा का चीखना चिलाना देखकर, वे हैरान रहे गए, उन्होंने पूछा, आखिर हुआ क्या, ये क्या कह रही हो, नंदरानी ने रोते हुए कहा, या तो ललुआ को घर से निकाल दो, नहीं तो मैं गंगा में डूब जाऊंगी, मगर किया क्या है उसने, गुरुदेव की कैसी दशा बना दी है उसने, आओ आकर अपनी आँखों से देख लो, सभी लोग अंदर आ गए, नंदरानी ने सब दिखाया और सुनाया, फिर पती से बोली, अब तुम ही बताओ, कि इस शेटान लड़के को लेकर, कोई इस घर में कैसे रह सकता है, गुरुदेव की समझ में सारी बात आ गई, वे अपनी बेव कूफी पर, खिल खिला कर हस पड़े, लालू के पिता, दूसरी और मुँ फेर कर खड़े हो गए, एग नौकर ने आकर बताया, लालू बाबू कोठी में नहीं हैं, दूसरे ने आकर बताया, कि वो मौसी के यहां मिठाई खा रहे हैं, हमने आने को कहा, मौसी ने उन्हें आने नहीं दिया, लालू की मौसी, नंदरानी की छोटी बहन थी, उसके पती भी वकीर थे, वे दूसरे महले में रहते थे, लालू पंदरा दिन तक अपनी मौसी के ही यहां रहा, उसने अपने घर में कदम तक नहीं रखा, आकर मा से पिटने का जोग दर था, तो पसंद आई ना कहानी, शरत चंदर चटोपाध हैजी की लिखी गुरू जी, झाल